एकमसद मुर्खा बहुदा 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 नाहमेतं पुरुशं महांतं आधित्यवर्णं तमसप परस्तात सर्वाणि रूपाणि विभज्य धीर नामा निकृत्वा भीवदन यदास्ते ये वेद को दृष्टी है अब यहां से कांसु देवता आहें सब बहुत सारे देवता हैं कांसु आ रहे हैं कैसे आ रहे हैं 13 त्रिम्षद, खुब्सूरत ब्राम्मन को है ये वचन, अश्टव वसव, एकादशो रुद्रा, द्वादशा आदित्या, एक त्रिम्षद, इंद्रश्चाईव प्रजापतिष्च, 13 त्रिम्षद, एनुमरेट करके बतायो, आठ वसुदेव हैं, जारा रुद्रदेव हैं, द्वादा शादित्या, बहुत सारे हारे समाजी कहें कि इनने कहीं पुरान के देवतान को तो नाम ही नहीं है, भई तुमारा परस्पेक्टिव नीचो है, पुराना मुर्देयम स्मृत्तम कहनों क्या चाह रहे हैं वो तो देखो ध्यान से सुनो, कातमे वसव अगनिश्चा पृत्विचा, वसु क्या है, तो कहरे हैं कि वसुदेव, वसुदेव, तो वसु कितने हैं, तो कहरे हैं कि अगनिश्चा पृत्विच्चा वसु है, रुद्र कितने हैं, यहां अगनी तो रुद्र है वायुष्च अंतरिक्षन च और आदित्यम दौश्च अब देखो चयस्त्विशामित्य विधारितम पुरा तता शरीरी ती विभाव पिताक्यतिम पहले पुर्थी भूर भूवस्वा है तो अब भू के साथ अगनी देव आयो भूवा हतो वावखत वायु और इंद्र नहीं आये ब्रामन के लेवल पे आके समझ में आयो के नहीं एक अंतरिक्ष है और एक अंतरिक्ष को अधिश्चाता देव है जाकु अपन वायुदेव और इंद्र देव कह रहे हैं एक सुव हतो, भूर भूस्व, वो सम्मिता को है, वो एक परस्पेक्टिव है, वो चयस्तुशामित्य अविधारितम पूरा, ततो शरीरी ती विभाविता कृतिम, वाके बाद लेवल अब परसेप्शन थोड़ो, ब्रामन के वकद, और बढ़े हो, ब्रामन को मतलब भी, वे वेद में ब्रह्म को मतलब वेद है, या के लिए अपन वेद पढ़ते को ब्रह्मचारी के है, ब्रह्मचारी को मतलब अमै थुन नहीं है, यह तो जैन और बहुत धन ने की हो, अमै थुन जो है, वो तो जैन बहुत धन को आर्थ है ब्रह्मचारी को, ब्रह्मचारी को अपन ब्रामण, ब्रह्म सुर्ज रिलेटेड होए वो ब्रामण, ब्रामण के लेवल पे डीटेल और पता चली, कि भूर भुवस्वाक है, अधिश्ठाता देव, अगनी, वायू, इंद्र और विष्णु भी हैं, वा विष्णु को वामन भी कह है, वे, कि ये वामन ने तीन पैर नापे हैं, इस्टन होराइजन, वेस्टन होराइजन, और ये, उपर, वामन के तीन पैर में, वाने सारी दुनिया नापी है, सूर्य में, या के लिए वामन है, अब वो इंडोलोजिस्ट क्या कहे हैं, कि तुम्हारी वामन आवतार की कथा गप है, और वाई, नहीं तुमको दिखला ही दे रहे हो, तो हम क्या कर रहे हैं, वामन जो है, वामन में अपने कूँ, अभी बली राजा नहीं दीख्यो है, वामन के विसाविस, जब बली राजा दीखे गो, तब वो वामन अपने कूँ, वामन आवतार तरीके दीखे गो, अभी सितारों से आगे जहां और भी हैं, अभी इश्क के इमतहां और भी हैं, अभी थोड़ो बाट देखनी पड़ेगी नहीं कहो है परस्पेक्टिव अपनो थोड़ो और वाइडर करना पड़ेगो तब जाके वो डीटेल आईगी हाथ में तो एतेशु ही इदम सर्व वसुहितम इनको वसु क्यों कहो जा रहे है कि इनमें सारे वसु नहीत है क्यों देखो जान से देखो एते ही एते ही इदम सर्वं वासयंते यह जितने वसु है आठ वसु वो सबको अपने में लोकस प्रोवाइड करें यहां आके सारे जो भी कुछ है वो यहां आके बस्यों है अब बस जो लोकस प्रोवाइड कर रहे हैं अधिकरन दे रहे हैं अधि अधिकरण में करता प्रकट होएको कि नहीं? adding वाशयन्ते यह क्रिया है, वाको अधिकरण यह है अब वसती कौन है? वो भी तो खुला से करना पड़ेगो अधिरे दिर वो consolidate होके वो figurative हो रहे हो है अभी एक और मैं बताऊंगो कुला सा करूंगो कतमे रुद्राइती रुद्र कितने है अब देखो ध्यानसु देखो वसव कितने है अगनी, पृत्वी, वायू, अंतरिक्ष और आदित्ती चंद्रमा नक्षत्र एते वसव ये आठ वसु है जो भी कुछ बस्यो है इनमें बस्यो है देव भी इनमें बस्यो है दानव भी इनमें बस्यो है मानव भी इनमें बस्यो है कीट पशु पक्षी सब इनमें बस्यो है ये अपन क्या कहेंगे यह वो लोकस है, यह वो अधिकरन है, जामे सब बसे हैं, जामे बसे हैं, करके यह वसुदेव है, और वसुदेव स्याइदम, वसुदेव स्यायम, वासुदेव, अभी वो दृष्टी आनी चाहिए, वासुदेव कब प्रकट होएगो, वासुदेव कैसे प्रकट होएगो, ज जब वसु प्रकट होईंगे, वसु क्या है, आज की तारीक में अपन जाकू युनिवर्स कह रहे हैं, वो वसु है, आज की तारीक में अपन जाकू युनिवर्स कह रहे हैं, वो वसु है, आठ वसु है, वहमें कौन सी चीज बाकी रही देखो, आठ वसु में जब अपनने अगनिष्य, पृत्विष्य, वायूष्य, अंतरिक्षम, आदित्य, द्यूष्य, चंद्रमाश्य, नक्षत्राणी, नक्षत्राणी के दिए तो भेंकर, भेंकर एक्स्टेंशन हो गयो, मने टाइम को, लाइट की स्पीड को बीच में लानी पड़ेगी, तब जाके नक्षत्राणी को खुलासा होएगो, 27 नक्षत्रम ने कितनो बड़ो जगत है, कल्पना हो रही है, नक्षत्रम नहीं कह रहे हैं, नक्षत्राणी चे कह रहे हैं, ये वसु हैं, इन वसुन में, ये वसु जाएं वो, एते ही इदम सर्वं वासें ते, तद यद इदम वासें ते, तसमाद वसवह इती, क्योंकि वसा रहे हैं सबको, ये वसु को मतलब वसा नो, गुजराती में तो तुमारे वसा वबू, शाय तो वसवा हट कैसा भी कुछ शब्दे ने, वसा हट, तो वसा हट को, ये वसा हट प्रोवाइट करने वाले ये हैं, या के लिए इनको वसु कर रहे हैं, वसु कर रहे हैं, वहमें एक परस्पेक्टिव जगे हो, कि भाई ये देव हैं, क्योंकि दिवु क्रीडा, विजिकीशा, मोद, मदस, अपन, कांती, गतिशु, या तरीकी की उनमें एक material awareness है, जो मैंने अंकी जी के, हमारे जमाई के उधारण से बताई कि केमिकल को, भी एक जात की awareness है कि कौन को accept करनो, कौन को accept नहीं करनो, कौन केटलाइट वा बनेगो, कौन नहीं बनेगो, वा तरीकी की awareness इनको है, कि इनको उनको बसानो है, इनको बसानो है, जाको बसानो है, वाको बसा सके, बहुत अर्शा तक, साइंटिस्टन को ये भ्रमना रही, कि पृत्वी जैसे अट्मसफियर आजू बाजू में कहीं दिखाई नहीं दे रह है, कहीं दिखाई नहीं दे रहे हैं के लिए पृत्वी के अलावा, कहीं प्राणी नहीं होईंगे, और क्योंकि अब्रामिक धर्मने उनको ये समझा दियो, कि ये नक्षत्र और ये चंदरतारा हैं, तो सब पृत्वी वाले इनको लाइट देने के लिए भगवान ने बना है, ऐसी लाइट है ये, अब ब्रामिक पर्सपेक्टिव नेरो है, एकदम ग्राउंडेड पर्सपेक्टिव है, और डियालिटी वालग पर्सपेक्टिव है, ब्रामिक पर्सपेक्टिव जो है, वो ग्राउंड बाउंड नहीं है, त्रिलोक बाउंड है, बात ध्यान से ना कि आणि में आ रहीं यह बात करता है यह वसव है तब पाच्छल पुछन को रुद्र कोन है, देखो ध्यांस वम ज़ें सस्पेंस की बात बता रहे हो अपन रुद्र को समझ रहे हैं क्यों, रुधर अगनी कु कहय जा रहे वेद में ? पुरान में रुधर महादेवजी कु कहय जा रहे हुआ? यह रुधर लग बेद खुद क्या कर है द्यानसो देखो वेट करें कातमे रुद्रा करें दश इमेप प्राणा आंख नाक neg Cand इंद्री एदश इमेप प्राणा आत्मा एका दश इत्वी एका दश रुद्रा यह ग्यारा रुद्र यह प्राण बसकर रकाए करने 10 इंद्री और एक आत्मा बस का रही है वसू मे और इनको वो पर्सपेक्टिव खुले है बसने के कारण या लिए मैंने आपको बात कही कि पृत्वी चलवे दे है तो अपने को लगे है कि अपने पैर के दम पर चल रहे हैं बैए पृत्वी चलवे दे रही है यही तुमारे पैर सब कचु यही चंद्रमा पे जाके देखो चलके बताओ जा नहीं परती किसे अनुगरा कर रही है अपने को चलने देने में अपने को साउंस ले रहे हैं तो अपने को आहंकार हो रहे हैं कि मेरी फ्यफसास मैं साउंस ले रहे हूं आरे भाई पर कोई हेवान न्यात कप्राण न्यात यदेशा आकाशा आनंदो नस्यादेश येवा आनंदयाती तुम यह एट्मोस्फियर में जी रहे हो करके सांस ले रहे हो भाई वो अनुग्रह तुमको नहीं पता चले अनुग्रह की awareness नहीं आवे है करके तुमको देवता अनुभव में नहीं आवे है तुमको सब भौती की समझ में आवे है जब अनुग्रह की awareness जागे न वो जाको मीकियो काको awareness of playfulness क्या रहे हो है वो जगने के लिए time लगे न ऐसे ही थुड़ी जग जाए दूद बच्चा के लिए नहीं आ रहे हैं मा को constitution ऐसो है कि दूद आ रहे है और दूद आ रहे है मा को constitution ऐसो है करके बच्चा बिछड जाए तब भी मा को दूद आवे है और भागवत में तो बहुत सुंदर वर्णन की हो कि कृष्ण को भी बच्चा हो गए और उनको भी बच्चा हो गए और ज़र लोट के पाचे आए तो देव की को दूद आयो स्तन में कितने कितने बुड़े होईंगे आवे दूद आज की और तनकु तो बच्चा के लिए भी नहीं आवे बहुत सारी मां को आज कल बच्चा के लिए दूद नहीं आ रहे है प्राब्लम यह हो गई है क्योंकि वो फीलिंग्स कम हो गई है वो फीलिंग्स कम हो गई है पुरा नेन में फीलिंग्स इतनी ज़्यादा आती कि गाम के बच्चा को दूद पिलाने के लिए अपने बच्चा के लिए नहीं दूसरे के बच्चा के लिए भी दूदातो तो और अपने आवारता में पढ़ो तो बालकृष्लाल जी को ठाकुजी को पलना जुलाते बएपुरुश होते बहे दूदायो ये बात सारी क्या है भाव जगत की बात है भाव सम्वेदना की बात है भाव सम्वेदना नहीं है निक्रिया सम्वेदना है पर्ष सम्वेदना है देश सम्वेदना है ताल सम्वेदना है तो यह सारी बात है नहीं समझ में आएंगी वा रेंज की बात नहीं है वा रेंज के बाहर की बात है तो यह रुद्र है अब आधित्यांसु देखो इतो सवाल वेद करिया मैं एक भी वचन मेंड़ative निए सब वेद की वचन है खाली व्याक्षान में व्याक्षान आ थो विशेश प्रतिपत्ते न संदियादद अलक्ठन अमसास्क्रान मैं खाली व्याक्यान कर रहे हूँ मेरो कुछ नहीं बोल रहे हूँ व्याक्यान कर रहे हूँ वचन सब वेद के हैं तो कतमा इंद्रा कतमा आदित्या तो करें इती द्वाद अशा मासान सी संवत सरस्य एते आदित्या एक बरस के बारे महिना 12 मेना के 12 सूर्य वो 12 आदिति है अरे तो सूर्य तो एक वागे 12 आदिति कैसे हो गय heh अरे भाइ पर सम्वेधना चाहिए कि जेठ को सूरज कैसो है श्रावन को सूरज कैसो है ठंडी को सूरज कैसो है 12 सूरज हो रहे हैं कि नहीं हो रहे है कर्मा प्रथक्तवात बहुनी नामानी भवन्ती वो एक सुरज जेठ में कुछ और कर्म कर रहे हो है बरसात में कुछ और कर्म कर रहे है ठंडी में कुछ और कर्म कर रहे है वसंत में कुछ और कर्म कर रहे है शरद में कुछ और कर्म कर रहे है बारहे महिना में बारहे तरह के काम कर रहे हैं, तो द्वादशा दित्या भवन्ति नवा, काच समझ जाएगे, काल सम्वेदना, वीकियो काकू क्या कह रहा है कि यूमन लेवल पर आके काल समवेदना आईए तो जब तुमको द्वादशा दित्ती समझ में आएंगे तब काल समवेदना है नहीं तो तुमको क्या समझ जाएगो कि बारा महिना एकट तो सूर्य चे जातनी तमारी अवेरनस चे मौटी मौकाण तया थाएगो कि नहीं तो समझ जाएगो तया तमारो कई और परस्पेक्टिव चे कई जातनी तमारी अवेरनेस चे हिमालाय पर बैठके कोई कहके एकी सूर्य तो ठीक बात है भई इमालह में तो एकी सुरी ये भूमत दे रेखा परो तब पता चले हो के आदशादिति हैं के नहीं हर आदिति अपनो काम कर रहे हूं कतमा इंद्र, कतमा प्रजापति, तो कह रहे हो भूख स्तनय इतनु इरेव सिंद्र अर्यग्याव प्रजापति और हर बखत क्या है वो अमिता बचचन की तरह अपनी बुद्धी लौप कर दे लॉक किया जाए लॉक अज लॉक मत करो अनलॉक रखो अनलॉक रखोगे तो समझ में आएगो कहनों क्या चाह रहे हैं एक तदा देश है कौन सो तदा देश है कतमे वसव वो तदा देश है इदम भी आदेश वकु कह सको कतमे रुद्रा वो अहंकार आदेश है ज्यांसे देखो सरवात्म भाव के तीन बता हैं मोड सहे वा अधस्ताद सहे वा पुरस्ताद सहे वा पुरस्ताद सहे वा पश्चाद अहमे वा अधस्ताद अहमे वा पुरस्ताद अहमे वा पुरस्ताद वो तदादेश है, जो दृती आदेश है, मध्यमादेश है, वो अहंकारादेश है, और तृती आदेश जय है, वो असी है या अस्मिक आदेश है, तत्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त वकी रेंज एक अलग है तदे वागनिस तदवायोस तद सूर्यस तदुचंद्रमा तदे वशुक्रम तद ब्रह्मा तदा अपस्व प्रजापती याके लिए उपदिशद ने कई त्रयम वाइदम नाम रूप कर्मा ब्रह्मे एतत्धि सर्वानी नामानी ब्रभर्ती सर्वानी रूपानी बिभर्ती सर्वानी प्रण्मानी ब्रगर्ती तदे एतत्त्रयम सद एकम आयमात्मा आयमात्मा एकस्षन एतत्रयम तदे एतत्त्रयम सद एकम आयमात्मा ये तीन होते भई भी आत्मा के रुप में एक हैं और आत्मा एक होते भई भी नाम रुप कर्म के रुप में तीन हैं अब ये पर्स्पेक्टिव है एक कु तीन तरह से देखनो और तीन कु एक तरह से देखनो ये consciousness के अलग-अलग level है चेतना के अलग level है अथये यग्येन दानेन तपसा लोकान जयनती ते धूमम अभिसंभवनती धूमाद रात्रिम रात्रे अपक्षियमानम पक्षम अपक्षियमान पक्षाद शन्मासान दक्षनादित्य ये ते आमासे ब्या पित्र लोकान ते चंद्रम प्राप्प्य अन्नम भवंती तान तत्र यथा सोमं राजानं अवाप्य क्या सपक्षियं इत्यस एतान भक्षयंती ते शाम यद तद अवैत्य अथा इदमेव आकाशं अभिनिश्पध्यंते आकाशाद वायूं वायो व्रिष्टिम व्रिष्टे पृत्विम प्रत्विम प्राप्प्य अन्नम भवंती ते पुना पुरुशागनव हुयंते ततो योशागनव जायंते लोकान प्रत्युत्थाईन ते एकम एवमेव उपदिशंते एते वही लेतो पश्चंत पाथो नविदू कीटा पतंगा यदिदम दंदशुकं ये वसु वसु व जो चल रहा है और वाको डिफरेंट पर्सपेक्टिव है और वाके लिए माप्रभुजी आग्या कर रहे हैं कि ब्रह्मवादात आददैविक वादा पूरुममामसास्तिता किंचित अपकर्ष्ट ततो पी द्वैत वादा ततो पी भेद वादा ततो पी माया वादा अर्थ जगत में अपने को अंता मंतायां बगवद विरुद्धे बंधभवती में यह जगत जो है वो एक लीला है वो लीला थे जगत में अपने को अहनता ममता बहुत बड़ी अच्छी गिफ्ट है अपने यदि वाग को यूस करनों जानते हों तो और बहुत बड़ो शाप भी है यदि अपने वाग को मिस्यूस कर रहे हैं तो तो बंद क्यों हो रहे हो है वो अपनी अहंता ममता के मिस्यूस के कारण अपने को वो लीला को समवेदना नहीं प्रकट हो रही है जो विश्वा मित्रसु लेकर यहां तक पहुँची है कि यह एक लीला है वो लीला की समवेदना जाको मीकियों का awareness consciousness of playfulness के रहे हो है वो consciousness नहीं जगी है वो awareness जगे अपने को यह awareness यह अपने को जगे को कि यह समवेदना शृष्टी यह पुरी एक लीला है क्यों लीला है देख़ए बहुत मज़ेदार बात बताओ एक श्लोक कयो है सुभाशीत है के पता नहीं शास्त्र को है लिख लो तुमको लिखना है तो हर बखत काम आवे सश्लोके विधीयते यद यदुनन्दनेन नापेक्षते तत्र सहाय शक्ति विधीयते यद यदुनन्दनेन नापेक्षते तत्र सहाय शक्ति पांचाल बालान चल दिर घताया पांचाल बालान चल दिर घताया नतत्र तंतुर नचतंतु आया यदुनन्दन मतलब यहां ब्रह्मा अर्थ लो हों यदु के तो बहुत सारे नंदन आते तो यहां ब्रह्मा के अर्थ में कायो जा रहे हो है कि यदुनन्दन जो काम करना चाहे वा काम करने के लिए कुछ सहायक की जर्रत नहीं है एकमेवाद दितियम सत तदै ख्षत बहुस्याम पर जाये है दूसरों कोई हत्व ही नहीं कि जाकि सहायता वह ले सके वाकि कोई लाचारी है तो यह है कि वाके रेलेशन में दूसरों कुछ है नहीं जाकि वो सहायता ले सके तो विधीयते यद यदुनन्दे नेन ना पेक्षते तत्र सहाय शक्ति आयो ख्याल में उदारण क्या कि द्रवपदी को चीर बढ़ायो तो उपादान कारणते नहीं तंतु हते कि कोई तंतु वाय हतो ऐसे ही बढ़ा दियो बिना सहाय शक्ति के पांचाल अबाला अंचल दीर घता आया पांचाल अबाला द्रवपदी को जो अंचल हतो वो दुशासन खोल खोल के ठक गयो पर घटे हो नहीं वो बढ़े हो कैसे दोड़ा कां सुआए बुन्यो कोन ने अर यदुनन्दन ने बुन्यो वाकु सहाय शक्ति की जरुरत नहीं है क्योंकि एक मेवाद दितियम तदा इक्षत बहुत स्याम पर जाये है वो सहाय शक्ति की जरुरत नहीं है वो ले तो होए तो अभी वो करपा कर रहे हो है वामें अपने को करपा को playful अनुभा होना चाहिए कि वाकि कृपा वाकि एक प्ले है वाकि अपेक्षा नहीं है वो अरोग रहा है वाकि मतलब वो भुको नहीं है वो जाग रहा है वाकि मतलब वो सो नहीं रहा है वो सो रहा है वाकि मतलब यह नहीं कि ठक गयो तो याल यह सो गयो किसे रहा ने बोलिया आइस्ता मिल के अभी टुक रोते रोते सो गया थड़ो विस्तार कियो मैंने पर इन बातं को समझोगे न तो अपन सर्विस रोड पैसु खाड़ा में नहीं जाके पढ़ेंगे यह जो अपना जीवा चेतना को जाको ट्रेक है हाईवे को वह पर अपनी गाड़ी बराबर दोड सकेगी